Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास के थ्रू मैं शुरू कर रहा हूँ सभी ssc एग्जाम्स के लिए इंग्लिश सेक्शन का अप्लाइड ग्रामर का सिलेबस। देखिए, इस सिलेबस में मैं बेसिकली जो सबसे मेन बुक है ssc एग्जाम की, जो सारे टॉपर्स पढ़ते हैं, सारे टॉपर्स रिकमेंड करते हैं, plinthtoparamount. तो इस सीरीज में आपको plinthtoparamount का पूरा सॉल्यूशन मिलेगा। सबसे पहले थ्योरेटिकल पार्ट तो इसमें कवर होगा ही, और इसके अलावा आपके जो, आ, जो प्रैक्टिस वीडियो जो होंगे इसमें, उसमें मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाऊंगा, प्लस इसमें मैं रिवीजन वीडियो क्लासेस भी आपको दूंगा, जिसके थ्रू आपका पूरा ग्रामर का पोर्शन अच्छे तरीके से रिवाइज हो जाएगा। आपको किसी भी चीज़ को रटना नहीं है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझना है और एक ही वीडियो क्लास को आपको बार-बार देखना है, यानी सिलेक्टेड कंटेंट को आपको बार-बार रिवाइज करना है, चाहे वो ग्रामर का कंटेंट हो, चाहे वो वोकैब का कंटेंट हो या अंडरस्टैंडिंग का कंटेंट हो, आपको मल्टीपल रिवीजन्स पर फोकस करना है। ठीक है, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि सभी, अ, रैंकर्स एंड टॉपर्स रिकमेंड करते हैं। तो ये पार्ट वन है इस सीरीज का, इसके थ्रू हम शुरू कर रहे हैं अप्लाइड ग्रामर का पार्ट। ठीक है, तो बेसिकली इसमें plinthtoparamount का सारा, सारा कंटेंट तो आपको मिलेगा ही, कुछ एडिशनल चीज़ें भी इसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहला जो पार्ट है ग्रामर का वो है वर्ब। ठीक है, वर्ब को अब देखिए, आपको ज़्यादा ग्रामर ओरिएंटेड नहीं होना है, आपको केवल कॉन्सेप्ट को समझना है। वर्ब एक्चुअली एक्शन वर्ड्स होते हैं जिन, जिनके थ्रू हम किसी भी एक्शन को बताते हैं। ठीक है, जैसे, जैसे गो हुआ या कम हुआ या लुक हुआ, ये सारी वर्ब्स होती हैं। अब वर्ब्स के काफ़ी सारे, काफ़ी सारे इसमें, अ, काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं। जैसे एक हेल्पिंग वर्ब होती है, ऑक्सिलरी वर्ब होती है, मेन वर्ब होती है, ट्रांजिटिव वर्ब होती है। तो इसके बारे में आपको ज़्यादा, ज़्यादा पैनिक नहीं होना है। मैं सारी चीज़ें आपको पार्ट बाई पार्ट बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा और सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, a verb can be divided into two main parts. Verb को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, एक है हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब को हम ऑक्सिलरी वर्ब भी बोलते हैं, ठीक है, और एक है मेन वर्ब। जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो मेन वर्ब की हेल्प करती है सेंटेंस बनाने में। ठीक है, तो किसी किसी सेंटेंस में आपको हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ती है, किसी सेंटेंस में आपको नहीं पड़ती। टेंस के अकॉर्डिंग ये सारे सेंटेंसेस आपके बनते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं क्या लिखा हुआ है कि helping verb helps the main verb. जो मेन वर्ब होती है उसकी वो हेल्प करती है, जबकि मेन वर्ब जो होती है वो आपकी इंडिपेंडेंट होती है। ठीक है, अब यहां पर आगे आप देखिए, a helping verb can be divided into two main parts. Verb को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया, helping verb and main verb, और हेल्पिंग वर्ब को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी चीज रटना नहीं है, केवल कॉन्सेप्ट्स को समझना है। ये जरूरी नहीं है कि सारी चीजें आपको पता हो, सारे, सारी थ्योरेटिकल चीजें आपको पता हो, केवल कॉन्सेप्ट्स आपको समझना है। देखिए, एक होता है मॉडल वर्ब।
ठीक है, तो मॉडल वर्ब भी एक तरीके से हेल्पिंग वर्ब ही होती है, लेकिन मॉडल वर्ब्स के थ्रू हम कुछ अलग चीजों को इंडिकेट करते हैं, जैसे पॉसिबिलिटी हुआ, परमिशन हुआ, एबिलिटी हुआ। ठीक है, जबकि ऑक्सिलरी वर्ब रेगुलर वर्ब्स होती हैं। रेगुलर वर्ब्स मतलब ये मेन वर्ब्स की हेल्प करती हैं केवल, जबकि मॉडल वर्ब भी हेल्पिंग वर्ब ही होती है, लेकिन इनके थ्रू हम कुछ कुछ स्पेशल क्वालिटीज को हम इंडिकेट करते हैं, जैसे जैसे परमिशन हुआ, आपका पॉसिबिलिटी हुआ, एबिलिटी हुआ, जैसे can, could, may, might, would, ये सारी होती हैं मॉडल वर्ब्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सारी वर्ब्स जो होती हैं ये होती हैं मॉडल वर्ब्स, जैसे कैन है, कुड है, मे है, माइट है। तो ये सारी सारी वर्ब्स एक एक करके मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है और आराम से सारी चीजों को आपको समझना है। तो ये है आपकी मॉडल वर्ब्स और ये है आपकी ऑक्सिलरी वर्ब्स। बी है, डू है, हैव है, ठीक है, is am are, was were, ये है सारी ऑक्सिलरी वर्ब। तो सारी बेसिक बेसिक चीजें आपको अभी समझना है, क्योंकि बेसिक आपका यदि स्ट्रांग होगा तो बाद में जो एडवांस सीरीज आएगी, एडवांस सेंटेंसेस जब आप समझेंगे तो उनको समझने में आपको काफी आसानी होगी। अब यहां पर आप देखिए क्या लिखा है, लर्न फ्रॉम एग्जाम्पल सेंटेंसेस। आपको एग्जाम्पल सेंटेंसेस के थ्रू समझना है। देखिए, he can lift the box, वह बॉक्स को उठा सकता है। They can lift the box. अब देखिए इन एग्जाम्पल्स के थ्रू मैं आपको क्या एक्सप्लेन कर रहा हूं, मैं आपको ये एक्सप्लेन कर रहा हूं कि कैन एक मॉडल वर्ब है और इनकी जो फॉर्म होती है ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होती। जैसे ही के साथ भी आपने कैन लगाया है, दे के साथ भी कैन लगाया है। अब कैन में यहां पर एस या ईएस नहीं लगेगा या कैन में आईएनजी फॉर्म नहीं लगेगा, ठीक है, और कैन या कुड इनके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, क्योंकि एग्जाम में अक्सर ऐसे सेंटेंसेस आते हैं जैसे यहां पर आपको एस लगा के दे देंगे, तो कैन के साथ यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ये आपको समझना है। देखिए यहां पर आप देख सकते हैं ब्लैक कलर में लिखा हुआ है, modal verbs do not change their form according to the number of the pronoun, मतलब सिंगुलर या प्लूरल प्रोनाउन के साथ इसकी फॉर्म चेंज नहीं होगी। ठीक है, कैन कैन ही रहेगा, चाहे आप ही के साथ लगाएं या कैन या दे के साथ लगाएं, लेकिन पास्ट फॉर्म होती है। जैसे कैन की जो पास्ट फॉर्म है वो कुड है, लेकिन प्रोनाउन के अकॉर्डिंग इस पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए यहां पर आपको क्या समझना है, यहां पर देखिए he has done his homework, they have done their homework. तो यहां पर ही के साथ हैज लगा है और दे के साथ हैव लगा है, यानी यहां पर इस हेल्पिंग वर्ब में, ऑक्सिलरी वर्ब में इसकी इसकी जो फॉर्म है वो चेंज हुई है सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, लेकिन यहां पर नहीं हुई। मॉडल वर्ब में और ऑक्सिलरी वर्ब में ये थोड़ा सा डिफरेंस है।
लेकिन आपको केवल कॉन्सेप्ट्स को समझिए, बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स को आपको समझना है। यहां पर देखिए, ही इज वर्किंग हार्ड, तो यहां पर आपको क्या समझना है कि इज जो है ये हेल्पिंग वर्ब है और वर्किंग जो है ये मेन वर्ब है। लेकिन यहां पर देखिए क्या लिखा है, ही इज अ टीचर, यहां पर वर्किंग नहीं लिखा, यानी यहां पर मेन वर्ब नहीं है, केवल एक हेल्पिंग वर्ब है। तो जब अकेली हेल्पिंग वर्ब किसी सेंटेंस में होती है तो हम उसी को मेन वर्ब मान लेते हैं। तो यहां पर इसको हम मेन वर्ब बोलेंगे, इसको, इसको हम लिंकिंग वर्ब भी बोलते हैं, क्योंकि ये टीचर और ही को लिंक कर रहा है ये वर्ड, ठीक है। तो इस तरीके से आपको केवल बेसिक चीजों को समझना है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहां पर देखिए क्या लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट, यानी ये एग्जाम के, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब्स क्या होती हैं ये मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब्स? अब देखिए दो तीन ये वर्ब्स हैं, need, dare and use to, ये मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं। मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब का मतलब ये है कि इनको मॉडल वर्ब्स की तरह भी यूज कर सकते हैं और मेन वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं। देखिए इसमें मैं यहां पर आपको क्लियर कर देता हूं कि नीड नॉट जो होता है ये मॉडल वर्ब होता है। नीड के साथ जब आगे नॉट लग, नॉट लगा होगा तो वो मॉडल वर्ब की तरह काम करेगा। उसी तरीके से डेयर, नीड का मतलब जरूरत होना, डेयर का मतलब दुस्साहस करना, करेज होना। तो नीड और डेयर और यूज टू, इनको हम मार्जिनल ऑक्सिलरी वर्ब इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये मेन वर्ब की तरह तो काम कर ही सकती हैं, मॉडल की तरह भी ये काम कर सकती है। लेकिन मॉडल वर्ब कौन सी होती है? नीड नॉट को हम मॉडल वर्ब मानते हैं, ठीक है, नीड नॉट को हम मॉडल वर्ब मानते हैं। अभी मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगा, आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। और यूज टू के, यूज टू को दो तरीके से हम यूज करते हैं, एक तो इसको हम मॉडल की तरह यूज करते हैं और एक हम एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं। तो कैसे ये यूज होता है ये मैं आपको अच्छे तरीके से अभी बताऊंगा। देखिए कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस देखते हैं। Modal verbs are generally helping verbs but need and dare can be used both as main verb and modal verb. जो अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था कि नीड एंड डेयर को मॉडल और मेन वर्ब दोनों ही तरीके से हम यूज कर सकते हैं, और यूज टू को हम मॉडल प्लस एडजेक्टिव की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरीके से, देखिए यहां पर ये लिखा हुआ है clearly, need not and dare not are modal verbs, मतलब मॉडल वर्ब्स की तरह ये काम करेंगे, जिस तरीके से कैन, कुड, मे, माइट होता है। लेकिन नीड अकेला केवल नीड वो मेन वर्ब की तरह भी काम कर सकता है, लेकिन नीड नॉट मॉडल की तरह काम करता है और मॉडल के ही रूल उस पर अप्लाई होते हैं। तो ये आपको समझना है।
देखिए यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस दिए हैं और इसके थ्रू मैं आपको बताऊंगा। देखिए ही नीड्स मी, इसमें एस क्यों लगाया? क्योंकि यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है, प्रेजेंट सिंपल टेंस है ये, प्रेजेंट सिंपल टेंस में अफर्मेटिव में हम एस लगाते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये मेन वर्ब की तरह काम कर रहा है। नीड नॉट केवल, केवल नीड नॉट मॉडल की तरह काम करता है, नीड नॉट के अलावा जितनी भी फॉर्म्स है वो सारी मेन वर्ब की तरह काम करती है। तो ये सेंटेंस यहां पर सही है। अब यहां पर दे आ गया तो यहां पर नीड लगा, इसमें एस नहीं लगेगा क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम वर्ब में एस लगाते हैं प्रेजेंट सिंपल टेंस में, यहां पर एस नहीं लगेगा, तो ये भी सेंटेंस सही है। ग्रीन कलर में जो सेंटेंसेस लिखे हैं वो ग्रामेटिकली सही है। I do not need to work work here, ये भी सेंटेंस सही है। He dares to teach me, ये भी सेंटेंस सही है। He does not dare to go there now, ये भी सेंटेंस सही है। अब यहां पर आपको समझना क्या है, यहां पर आप ये वाले सेंटेंसेस देखिए। देखिए he need not stay here, ठीक है। अब यह, अब यहां पर क्या होगा, यहां पर इसमें एस नहीं लगेगा, ठीक है। यहां पर यदि ही दिया है तो इस नीड में एस नहीं लगेगा। He needs not stay here, ये गलत हो जाएगा क्योंकि नीड नॉट अपने आप में एक मॉडल वर्ब है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। तो जैसे जैसे कैन होता है तो कैन में हम थोड़ी एस लगाएंगे। देखिए नीड नॉट को आप कैन से रिप्लेस करके देखिए, ही कैन स्टे here, मतलब सही सेंटेंस बन रहा है, ठीक है। तो इसमें हम नीड नॉट में चाहे सब्जेक्ट यहाँ कैसा भी हो, यहाँ पर हम एस ए एस नहीं लगाएंगे, प्लस यहाँ पर हम टू भी नहीं लगाएंगे क्योंकि कैन के साथ यहाँ पर हम टू थोड़ी लगाएंगे। ही कैन स्टे here बोलेंगे, he can to stay here नहीं, नहीं बोलेंगे हम। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये आप टारगेटेड पढ़ रहे हैं ssc एग्जाम के लिए, आपको इस तरीके से पढ़ना है, बिल्कुल टारगेटेड आपको स्टडी करना है और जो कॉन्सेप्ट्स आपने समझे हैं इंग्लिश सेक्शन के उसको बार बार मल्टीपल रिवाइज आपको करना है। तो आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा अच्छे तरीके से कि नीड नॉट के साथ यहां पर एस इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि नीड नॉट एक मॉडल वर्ब है, ठीक है। मॉडल में हम एस कहां लगाते हैं, कैन में हम एस नहीं लगाते, तो इसलिए इसमें एस नहीं लगेगा, यहां पर टू नहीं लगेगा, यानी ये सेंटेंस जो है ये सही है। देखिए अब मैंने रेड कलर में कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, ये गलत सेंटेंस है क्योंकि इसमें नीड्स नॉट नहीं होगा क्योंकि यहां पर ये मॉडल की तरह यूज हो रहा है, यानी ये जो सेंटेंस है सेकंड वाला ये गलत है। इसमें टू भी नहीं लगेगा, यानी ये भी गलत है, ठीक है। अब यहां से आपका क्या होगा, यहां से देखिए मैं क्या आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप ग्रामर पढ़ रहे हैं लेकिन ग्रामर के थ्रू यहां से आपके सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस होंगे, यहां से आपके स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस होंगे, फिलर्स के क्वेश्चन होंगे और इवन क्लोज टेस्ट के कॉन्सेप्ट्स भी यहां से आपके क्लियर होंगे। तो इस तरीके से आपको समझना है, ठीक है, क्योंकि क्लोज टेस्ट में भी आपको कभी-कभी ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स पूछे जाते हैं। ही डेयर नॉट टीच मी, ये सही है सेंटेंस क्योंकि डेयर नॉट अपने आप में मॉडल वर्ब है। He dares not teach me, ये गलत है।
ठीक है, इसमें टू भी नहीं आएगा तो ये भी गलत है। तो इस तरीके से आपका एक ग्राम ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को एक अच्छे तरीके से आप समझते हैं और आपका दिमाग खुलता है इस तरीके से पढ़ने से। ये बेस्ट तरीका है पढ़ने का। अब देखिए यहां पर मैंने लिखा है इंपॉर्टेंट, यानी यहां पर आपको एक और कॉन्सेप्ट में इंपॉर्टेंट बताऊंगा। यूज टू को हम दो तरीके से यूज करते हैं, एक मॉडल वर्ब की तरह और एक एडजेक्टिव की तरह। ठीक है, तो यहां पर देखिए I use to play football in my college, ये ग्रीन कलर में सेंटेंस लिखा है, इसका मतलब ये सही है। तो यहां पर यूज टू एक मॉडल वर्ब की तरह यूज हो रहा है, यानी इसको आप कैन से करेक्टली रिप्लेस कर सकते हैं। देखिए यूज टू के स्थान पर आप कैन लगाइए, I can play football in my college, सही है ये सेंटेंस। यानी यहां पर यूज टू के साथ यूज टू के यूज टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, क्योंकि कैन के साथ भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगाते हैं। जो मॉडल्स होते हैं can, could, may, might, should, must, इनकी इनके साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं और इसमें एस हम नहीं लगाते। देखिए आई यूज टू प्लेइंग कर दिया यहां पर, तो इसके साथ मॉडल की तरह ये यूज हो रहा है। मॉडल के साथ हम क्या लगाते हैं, फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। तो क्या ये फर्स्ट फॉर्म है? नहीं है। इसका मतलब ये सेंटेंस हो गया आपका गलत, ये सेंटेंस आपका सही है, ये सेंटेंस गलत है। तो इस तरीके से ग्रामर को आपको समझना है, इसके अप्लाइड एस्पेक्ट को आपको समझना है। Use to as an adjective, अभी तो आपने समझा यूज टू को मॉडल की तरह, लेकिन एडजेक्टिव की तरह किस तरीके से ये यूज होता है। देखिए ये कुछ सेंटेंस मैंने इसलिए दिए हैं ताकि आपको अच्छे तरीके से मैं समझा सकूं। देखिए I am smart, ये सेंटेंस आपने बोला तो इसमें स्मार्ट क्या है? मैं हूं, मैं कैसा हूं या मैं क्या हूं, मैं स्मार्ट हूं। यानी स्मार्ट क्या है? एडजेक्टिव है जो कि आई की आई को मॉडिफाई कर रहा है, आई की विशेषता बता रहा है। I am intelligent, मैं क्या हूं, मैं कैसा हूं, मैं इंटेलिजेंट हूं। तो इंटेलिजेंट क्या है? एडजेक्टिव है। I am use to, अब देखिए सेम एडजेक्टिव के स्थान पर ही इसमें यूज टू आ रहा है, इसका मतलब यूज टू यहां पर क्या है? एडजेक्टिव है। जब is M R के बाद यूज टू आएगा तो वो एडजेक्टिव माना जाएगा। मैं कैसा हूं? मैं यूज टू हूं, मैं अभ्यस्त हूं। ठीक है, अब इसके बाद यहां पर क्या आएगा? मैं अभ्यस्त हूं, मैं किस चीज का अभ्यस्त हूं। देखिए किस चीज का मतलब व्हाट, और व्हाट का आंसर जो होता है वो नाउन होता है। ठीक है, इसीलिए I am use to के साथ I am use to, he is use to, they are use to, इस स्ट्रक्चर में हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म यानी जेरंड फॉर्म लगाते हैं जो कि एक नाउन फॉर्म होता है। ठीक है, इसको आप समझिए अच्छे तरीके से। जैसे he is use to, he is use to, वह अभ्यस्त है, वह किस चीज का अभ्यस्त है, तो इसके बाद यहां पर यहां पर नाउन फॉर्म ही आ सकती है, और नाउन फॉर्म होती है जेरंड फॉर्म, मतलब वर्ब प्लस आईएनजी फॉर्म जो होती है वो जेरंड फॉर्म होती है। He is use to what, ठीक है, व्हाट का जो आंसर होता है वो हमेशा नाउन या प्रोनाउन होता है।
What always indicate a noun, जैसा मैंने यहां पे लिखा है और आप देख सकते हैं, अभी मैं आपको समझाता हूं जाएगा आपको, ठीक है। तो इज यूज टू, मैं केवल यूज टू की बात रहा हूं। यूज टू जो होगा वो मॉडल वर्ब होता है, जैसे आई यूज टू प्ले, ये मॉडल वर्ब है, इसमें फर्स्ट फॉर्म आएगी। लेकिन use to, are use to, am use to, इसमें यूज टू के बाद वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी, जो कि एक नाउन फॉर्म होती है, जेरेंड फॉर्म होती है, ठीक है। व्हाट इज जेरेंड? चलिए जेरेंड में आपको समझाता हूं। जेरेंड देखिए, देखिए ये सेंटेंस देखिए, इज ए गुड एक्सरसाइज। तो यहां पर इज क्या है, यहां पर जो ये जो पोजीशन है ये किसकी है, ये सब्जेक्ट की पोजीशन है, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद आएगा वर्ब और वर्ब के बाद आएगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो इसको एक्चुअली ये कॉम्प्लीमेंट है, लेकिन फिर भी ये सब्जेक्ट की ही पोजीशन है। ये सब्जेक्ट, ये है लिंकिंग वर्ब और ये है कॉम्प्लीमेंट। तो सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन होता है। कोई भी सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होता है वो नाउन या प्रोनाउन होता है। यानी यहां पर नाउन आएगा। तो यहां पर यदि आप बोलें कि swimming is a good exercise, तो स्विमिंग जो है वो नाउन है, लेकिन स्विम एक वर्ब भी है, ठीक है। तो वर्ब एंड नाउन का कॉम्बिनेशन है। स्विमिंग जो है वो वर्ब एंड नाउन का कॉम्बिनेशन है, और वर्ब एंड नाउन के कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं जेरेंड। इसलिए यूज टू के बाद जेरेंड फॉर्म आएगा, ठीक है। यूज टू के बाद जो आएगा वो जेरेंड फॉर्म आएगा। I am use to gerund form आएगा। जैसे देख सकते हैं स्विमिंग जो है ये इसमें, इसमें नाउन है। आई एंजॉय एक्सरसाइजिंग, ये नाउन है, एक्सरसाइज, ये जेरेंड फॉर्म्स हैं ये। इसको मैं डिटेल में आपको आगे बताऊंगा आगे के वीडियो क्लासेस में। I am use to getting up होगा, I am use to get up नहीं होगा, ठीक है। यदि आप एम यहां से हटा, हटा दें तो फिर यूज टू मॉडल की तरह काम करेगा, फिर यूज टू के साथ यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, जिस तरीके से कैन और कुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। लेकिन am use to, are use to, is use to, इसके साथ वर्ब की एनजी फॉर्म यानी जेरेंड फॉर्म का हम इस्तेमाल करते हैं। अब यहां पर कुछ रॉन्ग एंड राइट सेंटेंसेस मैं आपको प्रैक्टिस करवा देता हूं, जिससे आपको अच्छे तरीके से ये, ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आई एम यूज्ड, देखिए यहां पर एम लगा है लेकिन इसमें टू नहीं लगा यहां पर, इसलिए ये सेंटेंस हो गया आपका गलत, ठीक है। He is use to, he is use to के साथ कौन सी फॉर्म लगाते हैं हम? आईएनजी फॉर्म। इसमें क्या लिखा है? गेटअप लिखा है, गेटिंग अप होना चाहिए, तो ये सेंटेंस हो गया गलत। ये अप्लाइड ग्रामर आप समझ रहे हैं और एक कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से समझ रहे हैं, इससे आपका sentence improvement, spotting error, fillers, cloze test सभी कुछ तैयार होगा। आई यूज टू, देखिए यहां पर यूज टू एम नहीं लगा यहां पर, यानी इसको मॉडल की तरह यूज कर रहे हैं। जब मॉडल की तरह ये यूज होगा तो यहां पर आईएनजी फॉर्म नहीं आएगी, फर्स्ट फॉर्म आएगी, यानी ये सेंटेंस भी हो गया आपका गलत। I use to meet him often during my vacation, ये सेंटेंस सही है क्योंकि यूज टू मॉडल की तरह यूज हो रहा है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है, तो ये सेंटेंस फोर्थ नंबर का सेंटेंस आपका सही है। I am not use to driving on the right, ये भी सही है।
I could not came, can और कुड के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, यहां पर लगाए सेकेंड फॉर्म केम, तो ये सेंटेंस हो गया आपका गलत। ठीक है, तो ऐसे आपको ये प्रैक्टिस करना है। कुछ और सेंटेंसेस मैं आपको प्रैक्टिस करवा देता हूं। कैन के साथ वर्ब में एस नहीं लगेगा, ये सेंटेंस हो गया गलत। शी डज नॉट नीड, अब यहां पर डज नॉट के साथ, डज नॉट तो हेल्पिंग वर्ब है, इसका मतलब नीड मेन वर्ब है, तो नीड जब मेन वर्ब है तो यहां पर टू होना चाहिए। ठीक है, तो ये सेंटेंस आपका सेकंड नंबर हो गया गलत। ही नीड नॉट वर्क, देखिए नीड नॉट यहां पर मॉडल, नीड नॉट मॉडल होता है और मॉडल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, यानी ये जो सेंटेंस है ये हो गया आपका सही। He dared not to scold me like a boss, यहां पर इसको हम डेयर नॉट नहीं है, ये केवल डेयर है, यानी यहां पर हम इसको मेन वर्ब की तरह यूज कर रहे हैं और मेन वर्ब की हम फॉर्म टेंस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, तो ये सेंटेंस हो गया सही। ठीक है, she use to take part होगा, she use to take part, ये टेकिंग पार्ट नहीं होगा, ये सेंटेंस हो गया आपका गलत। I am not use to eating होगा, ईट है इसमें, यानी ये सेंटेंस हो गया आपका गलत। तो ऐसे आपको इनको समझना है। कैन और कुड, कैन प्रेजेंट टेंस है, कुड पास्ट टेंस में यूज होता है। कैन को हम किस लिए यूज करते हैं? एबिलिटी के लिए, कैपेसिटी के लिए, पावर को के दिखाने के लिए, परमिशन के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए। और कुड आपका पास्ट में यूज होता है, कैन आपका प्रेजेंट टेंस में यूज होता है। ठीक है, तो इनके काफी सारे यूजेस हैं, मैं ये आपको सारे बताऊंगा। देखिए, practice wrong and right sentences. I can play chess very well, ये सही है sentence. I could lift 80 KG when I was young, जब मैं यंग था, यानी पास्ट की बात हो रही है, तो इसलिए हमने कुड लगाया है, कुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई है, तो ये सेंटेंस सही है। आई कुड लिफ्टेड, ये सेंटेंस गलत हो गया क्योंकि कुड के साथ हम क्या लगाएंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो ये है सेकेंड फॉर्म, इसलिए ये सेंटेंस हो गया गलत। Anyone can make a silly mistake, ये सेंटेंस सही है। Anyone can make a silly mistake, नहीं नहीं, ये हो गया गलत क्योंकि कैन के साथ क्या लगेगा, वर्ब की, वर्ब में एस नहीं लगेगा यहां पर, तो ये सेंटेंस आपका हो गया गलत। I can lift 80 KG when I was young, देखिए यहां पर जब वॉज हम लगा रहे हैं तो इसका मतलब ये पास्ट टेंस है, तो यहां पर भी पास्ट की वर्ब आनी चाहिए, तो ये सेंटेंस हो गया आपका गलत। ऐसे आपको इनको अच्छे तरीके से समझना है। कैन हम फ्रेंड्स के साथ इस्तेमाल करते हैं, फ्रेंड सर्किल है, हमारे दोस्त आ रहे हैं, उनके साथ हम कैन, इसलिए कैन इनफॉर्मल या कैजुअल होता है, जबकि मे हम कहाँ यूज करते हैं, may I come in sir कहाँ यूज करते हैं हम, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, ऑफिसेज में। तो मे और कुड जो होता है वो फॉर्मल होता है, बस ये इन दोनों में डिफरेंस है और इससे ज्यादा आपको नहीं समझना है। कुड एक्चुअली रिमोट पॉसिबिलिटी को भी बताता है, मतलब जिसकी संभावना बहुत कम है, ऐसा हो सकता है। There could be a bomb under your seat, आपकी सीट के नीचे बम हो सकता है, मतलब इसकी संभावना बहुत कम है, इसलिए यहां पर हमने कुड का यूज किया है। तो ये सेंटेंस आपका सही है।
देखिए इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या है कि is able to, was able to और कैन। कैन क्या बताता है? कैन क्षमता को बताता है। एबल टू मतलब मैं ये काम करने में समर्थ हूं, तो ये भी क्षमता को बताता है। तो ये दोनों हम एक साथ नहीं लगा सकते। तो इसके बेस पे सेंटेंसेस एग्जाम में पूछे जाते हैं और अक्सर इसमें स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं। एबल टू और कैन दोनों एक साथ इस्तेमाल नहीं होंगे, ठीक है। तो इसलिए I can not be able to, इसमें कैन नॉट भी लगा दिया और एबल भी लगा दिया, तो ये सेंटेंस हो गया आपका गलत। ये होगा आपका I can not come tomorrow या I will not, I will not be able to come tomorrow. तो या तो बी एबल टू लगाइए या फिर कैन लगाइए, इस तरीके से इसको आपको समझना है। वॉज एबल टू का मतलब क्या है कि जैसे, जैसे कोई, कोई पास्ट में आपके साथ कोई घटना हुई, एक स्पेसिफिक और उस, और उसमें आपके साथ कोई कैजुअलिटी हुई, कोई दुर्घटना हुई और उसमें आप किसी चीज को करने में समर्थ थे उस पर्टिकुलर सिचुएशन में, तो उस सिचुएशन में आप वॉज एबल टू, मैं करने में समर्थ था, आप लगाते हैं। वॉज एबल टू जो है ये एबिलिटी प्लस एक्शन को बताता है, या स्पेसिफिक सक्सेस की जब हम बात करते हैं किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में स्पेसिफिक सक्सेस, तो उसके लिए हम वॉज, वॉज एबल टू का यूज करते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं since the final exam round was tough only a few student could pass it. ये सेंटेंस गलत क्यों है? क्योंकि एक स्पेसिफिक सक्सेस की हम बात कर रहे हैं। Since the final exam round was tough only a few student were able to pass it. तो यहां पर कुड ना आते हुए वर आएगा, क्योंकि स्पेसिफिक सक्सेस की हम बात कर रहे हैं, जनरल एबिलिटी की हम बात नहीं कर रहे हैं। जैसे Mozart could compose little pieces of music even when he was five. जब मोजार्ट जब केवल पांच साल का था तभी वो म्यूजिक को बना सकता था। तो ये तो एक जनरल एबिलिटी है, स्पेसिफिक सक्सेस नहीं है, इसलिए इसमें हम कुड का यूज कर सकते हैं, ठीक है। We were able to reach to the top of the hill, हम टॉप पर, हिल की टॉप पर पहुंचने में समर्थ थे डार्क होने से पहले, ऐसा हम कर पाए। तो इसमें हम एबिलिटी और एक्शन दोनों बता रहे हैं। तो यहां पर वर एबल टू आएगा, कुड नहीं आएगा। तो ये दोनों सेंटेंस, मोजार्ट वाला सेंटेंस और नीचे वाला सेंटेंस सही है, ऊपर वाला सेंटेंस में एक सही है एक गलत है। तो इसको आप अच्छे तरीके से आप समझ लें। इसके बेस पर कभी-कभी काफ़ी बारीक मतलब उसमें मिस्टेक होती है, एक माइनर सी मिस्टेक होती है, और ऐसे सेंटेंसेस अक्सर पूछे जाते हैं। अब देखिए नेगेटिव सेंटेंस कुड नॉट और was not, was not able to, इनको आप इंटरचेंज कर सकते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस में। मतलब जब कोई भी सेंटेंस नेगेटिव होगा तो उसमें इन दोनों का मीनिंग सेम होगा। कुड नॉट, कुड का नेगेटिव हो गया कुड नॉट, और वाज एबल टू का नेगेटिव हो गया वाज नॉट एबल टू। तो नेगेटिव सेंटेंसेस में इन दोनों का मीनिंग सेम होगा, इन दोनों में कोई भी डिफरेंस नहीं होगा, ठीक है। तो because of the great financial difficulty John could not finish भी बोल सकते हैं और John was not able to finish भी बोल सकते हैं। ये दोनों ही सेंटेंसेस सही हैं।
Can and able to, देखिए आपको इंग्लिश सेक्शन की अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी डेवलप करनी होगी। देखिए अब आप यहां पर एक सेंटेंस देखिए, the game is able to be played by two और मोर प्लेयर्स, मतलब गेम, गेम इस लायक है कि उसको दो या दो से ज्यादा खिलाड़ियों के द्वारा खेला जा सकता है। क्या ये सेंटेंस सही लग रहा है आपको देखने में? ये जो एबल वर्ड है ये हम व्यक्तियों के साथ लगाते हैं, हम गेम के साथ नहीं लगा सकते। इसके स्थान पर हम कैन लगा सकते हैं। देखिए कितनी बारीक सी मिस्टेक है, ठीक है। तो we use can instead of be able to in passive forms. जो पैसिव सेंटेंसेस होते हैं उसमें हम एबल टू के स्थान पर कैन का प्रयोग करते हैं, एबल टू नहीं। एबल टू गलत हो जाएगा आपका, और उसका रीजन क्या है ये मैंने आपको बता दिया। तो इंग्लिश सेक्शन को बहुत ज़्यादा ग्रामर ओरिएंटेड आपको नहीं होना है, आपको एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है और अंडरस्टैंडिंग डेवलप करके आप ग्रामर को अच्छे तरीके से आप यूज कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट पार्ट है इंग्लिश सेक्शन का, plinth to paramount का बेसिक पूरा उसमें मैं कवर करूंगा। इसके बाद फिर प्रैक्टिस वीडियो क्लासेस होंगे और उसके बाद फिर रिवीजन वीडियो क्लासेस होंगे। तो अच्छे तरीके से सभी तरीके के क्वेश्चंस, चाहे कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, आप उसको कर पाएंगे। और जो टफ और ट्रिकी सेंटेंसेस होते हैं वो भी इस सीरीज में मैं आपको करवाऊंगा। लेंदी लेंदी जो सेंटेंसेस होते हैं ssc के टीयर 2 में जो पूछे जाते हैं वो भी मैं आप, आपको करवाऊंगा। और यहाँ पर कुछ इंटीमेशन मैं आपको देना चाहूँगा, आप मेरे फ्री ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं english I Q dot in पर। यहाँ पर फ्री ई बुक्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप एग्जामिनी डॉट इन पर इस कोर्स को कर रहे हैं तो एग्जामिनी डॉट इन पर एक डिस्कशन ग्रुप है, सारे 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 कोर्सेज के डिस्कशन ग्रुप है, तो उनको भी आप ज्वाइन कर लें और वहाँ पर आप, आ, जो दूसरे स्टूडेंट्स हैं उनके साथ डिस्कस कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन शेयर कर सकते हैं। तो ये एक, इसमें आपको फैसिलिटी मिलेगी एग्जामिनी डॉट इन वेबसाइट पर। और कोई भी डाउट है आपका, कोई भी क्वेरी है तो इन नंबर्स के थ्रू आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और मुझे अपना फीडबैक दे सकते हैं। तो इस, इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.